तो दोस्तों मैंने यहाँ पे whatsapp को ओपन किया है। whatsapp को प्रोटेक्शन करने के लिए पहले फ्रेंड्स यहाँ पे सिर्फ मोबाइल नंबर दिया जाता था, लेकिन आप whatsapp में अब अपना ईमेल आईडी भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपने whatsapp में अपनी ईमेल आईडी अभी तक ऐड नहीं की है तो इस वीडियो को देखकर आप ईमेल आईडी अपनी whatsapp में ऐड कर सकते हैं, जिससे कि आपको डबल प्रोटेक्शन मिल सकता है। यहाँ पे जैसे कि एक तो फ़ोन नंबर हो गया, ओटीपी आएगी, दूसरा आपको ईमेल पर भी एक ओटीपी भेजी जा सकती है आने वाले टाइम में, जिससे कि आपका whatsapp थोड़ा स्ट्रांग हो जाएगा, थोड़ा प्रोटेक्ट हो जाएगा। इसे आप प्रोटेक्शन अपने आप ही कर सकते हैं whatsapp को। तो यहाँ पे ईमेल कैसे लगानी है यही बताऊंगा आज के वीडियो में। तो वीडियो को अभी लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियो आपको हमारे इस चैनल पर हमेशा ही मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो यहाँ से आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों ये है whatsapp, देखिए ये है whatsapp का इंटरफेस। यहाँ से काफ़ी चैटिंग आप करते होंगे, फ़ोटो पिक्चर वीडियो सेंड करते होंगे या आपको मिलते भी होंगे। कई सारे ग्रुप में आप यहाँ पर ऐड होंगे, आपको ग्रुप के भी काफ़ी सारे मैसेज मिल जाते होंगे। कई बार आपको लगता है कि आपका whatsapp protect है या नहीं है, यहाँ पे कोई प्रोटेक्शन है या नहीं है। तो फ्रेंड्स whatsapp ने अपडेट के बाद यहाँ पे एक नया फीचर दिया है, आप अपने मोबाइल नंबर के साथ साथ ईमेल आईडी भी यहाँ पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर ईमेल आईडी लगाने के लिए फ्रेंड्स आपको जाना होगा। सबसे पहले यहाँ दिख रहा है फ्रेंड्स, देखिए थ्री लाइन, इस पे जाना होगा। यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ कई सारे ऑप्शन दिखेंगे, new group, new broadband, linked device, start message, payment, setting. तो आपको सेटिंग में एक बार जाना है। अब सेटिंग में जाने के बाद देखिए यहाँ दिखेगा अकाउंट, अकाउंट में जाना है। और फ्रेंड्स अकाउंट में जाने के बाद यहाँ सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, पास की, ईमेल एड्रेस, यानी कि तीसरे नंबर पे आपको ईमेल एड्रेस दिखेगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है ईमेल एड्रेस पे और जो भी आपकी ईमेल आईडी है उसे यहाँ ऐड कर देना है। तो मैं जल्दी से यहाँ पे ईमेल आईडी ऐड करके आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी दे दी है, देखिए यहाँ पे ईमेल आईडी दे दी। अब आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद वेरिफिकेशन ईमेल आपके ईमेल आईडी पर एक आएगी, एक मेल आएगी। तो उस मेल में आपको एक वेरिफिकेशन कोड मिलेगा, तो वो कोड यहाँ पे लाके हमें पेस्ट करना है। तो हम ईमेल आईडी में जाके देखते हैं whatsapp की तरफ से हमें कोई ईमेल में कोड मिला है या नहीं मिला है। तो दोस्तों ये वाला वेरिफिकेशन कोड मुझे यहाँ पे मिल गया था, जो कि मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अब यहाँ से करना है फ्रेंड्स वेरीफाई। वेरीफाई पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका ईमेल आईडी वेरीफाई हो गया है, देखिए वेरीफाइड। अब यहाँ से आपको बैक कर देना है। अब फ्रेंड्स आपको दो प्रोटेक्शन यहाँ पे मिल गए हैं, यानी कि एक तो फ़ोन नंबर से और दूसरा आपकी ईमेल आईडी से। अब जब भी फ्रेंड्स आपका या तो मोबाइल मिस हो जाता है, मोबाइल नंबर आपसे खो जाता है और आप दूसरा मोबाइल यहाँ पे लेंगे और मोबाइल नंबर आप दूसरा है आपके पास, तो फ्रेंड्स ईमेल आईडी से भी आप अपने whatsapp को चला सकते हैं, यानी कि अपने whatsapp को यहाँ पर अपने ईमेल आईडी से भी जोड़ सकते हैं। तो वीडियो यहीं तक था। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।